हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं IRFC के बारे में। कल के दिन मार्केट ओपन होने वाला है और जहां तक चांसेस हैं कल IRFC में आपको एक बड़ा उछाल देखने को मिल सकता है, क्योंकि इसके पीछे के कुछ रीजंस निकल के आ रहे हैं जो कि मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं, जो कि काफ़ी ज़्यादा यहां पे लॉजिकल भी नज़र आते हैं और चांसेस क्रिएट कर रहे हैं कि एक जो बड़ा यहां पे आपको मूवमेंट देखने को मिला है फ्राइडे के ट्रेडिंग सेशन में, वो आने वाले वीक में यानी कि कल से भी आपको कंटिन्यू देखने को मिल सकता है। इसके पीछे के रीजंस हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। कुछ टारगेट्स निकल के आ रहे हैं बड़े-बड़े एनालिस्ट की तरफ से, उस पर भी हम यहाँ पे डिस्कशन करने वाले हैं। तो वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। आपसे जस्ट एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए और अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर हम यहाँ पे एक पर्टिकुलरली डेटा पर नज़र डालें, मैं यहाँ पे आपको डायरेक्टली जो वॉल्यूम का डेटा निकल के आया है उस पर लेके आया हूँ। यहाँ पे आप देख पा रहे होगे कि जो वॉल्यूम आपको कंटिन्यू देखने को मिलता था IRFC में, काफ़ी ज़्यादा एवरेज अगर हम उसको बोले तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता था एक एवरेज वॉल्यूम। लेकिन अगर आप फ्राइडे के मार्केट सिनेरियो में देखोगे तो डेफिनेटली अचानक से बहुत बड़ा वॉल्यूम आया है और ये जो वॉल्यूम आया है वो भी आफ्टर सेकेंड हाफ, यानी कि मार्केट जब आधा यहाँ पे हो चुका था उसके बाद अचानक से इसमें वॉल्यूम आया और उसके बाद ही अचानक से इस पर्टिकुलर स्टॉक में मूवमेंट आई, जो कि हम आगे डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन अगर आप यहाँ पे देखोगे एक चीज़ जो और यहाँ पे इंटरेस्टिंग निकल के आती है वो ये है कि इस पर्टिकुलर डेटा में आप यहाँ पे देख पा रहे होगे जो डिलीवरी परसेंटेज है वो आपको 40%, 42%, 45, 48, 49% के आसपास की देखने को मिल रही है। यानी कि जितनी भी ट्रेडिंग हो रही है उसमें आधे से ज़्यादा माल डिलीवरी उठाई जा रही है, यानी कि लोग उसको पोर्टफोलियो में इंक्लूड कर रहे हैं। उसके पीछे का रीज़न जो निकल के आता है वो ये है कि जो शेयर है वो अभी अंडर वैल्यूड नज़र आता है और यहाँ से जो चांसेस बनते हैं, क्योंकि फंडामेंटली बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो चांसेस यही बनते हैं कि आने वाले टाइम में ये जो शेयर है वो बहुत अच्छा खासा मूवमेंट दिखा सकता है। इसके पीछे का रीज़न मैं अगर आपको बताऊं तो यहाँ पे फ्राइडे के मार्केट सिनेरियो को अगर हम डिस्कस करें तो यहाँ पे आपको करीबन करीबन 3.26% का एक अच्छा खासा मूवमेंट इस पर्टिकुलर स्टॉक में देखने को मिला। अब ये जो 3.26% है, नॉर्मल शेयर्स हो कोई भी उसमें एवरेज मूवमेंट दिखता है, लेकिन इस पर्टिकुलर स्टॉक के लिए ये एक बहुत बड़ा मूवमेंट माना जाता है, क्योंकि इसमें अगर आप देखोगे पिछले कुछ दिनों से कोई भी मूवमेंट नहीं था। पिछले 5 दिन के रिटर्न्स के बारे में भी अगर हम यहाँ पे बात करें तो वो भी आपको करीबन 3.26% ही नज़र आते हैं। और अगर आप पिछले 2-3 दिन के बारे में बात करो तो जो क्लोजिंग हो रही थी वो सेम जो ओपनिंग थी वही उस पर क्लोजिंग आपको देखने को मिल रही थी। तो डेफिनेटली कोई भी मूवमेंट नहीं था, लेकिन फ्राइडे की क्लोजिंग आपको एक पॉजिटिव नोट पे हुई है और यहाँ पर सिक्स परसेंट का मूवमेंट है। जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि जो अब आधा मार्केट हो चुका था उसके बाद इसमें एक बड़ा मूवमेंट आया। अब इसके चार्ट पैटर्न के थ्रू भी देख पा रहे होगे। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो आफ्टर 1 पीएम आपको इस पर्टिकुलर स्टॉक में एक मूवमेंट देखने को मिला और मूवमेंट कॉन्टिन्यूसली देखने को मिला और जो शेयर की क्लोजिंग हुई वो उसके हाई पर हुई, यानी कि जो उस पर्टिकुलर दिन इसने हाई बनाया था उसी पर क्लोजिंग हुई। ये सबसे अच्छी बात निकल के आती है। अब ये जो बड़ा मूवमेंट आया है वो क्यों आया है आगे हम इसमें डिस्कशन करने वाले हैं। लेकिन अगर हम यहाँ पे देखें तो कुछ चार्ट पैटर्न पर अगर हम यहाँ पे नज़र डालें तो चार्ट पैटर्न मैंने यहाँ पे आपको स्क्रीन पर दिखा दिया है। आप यहाँ पे देख पा रहे होगे कुछ कैंडल स्टिक्स जो कि नॉर्मली इसमें बनती हुई आ रही थी। अभी तक शेयर ने कभी भी ऐसा मूवमेंट नहीं दिखाया था कि उस टाइम पे जो इसके ट्वेंटी डेज का मूविंग एवरेज है उससे ऊपर कैंडल मूव कर जाए। मोस्टली अगर आप देखोगे तो इसकी जो कैंडल्स बन रही थी वो आपको इसके नीचे ही बनती हुई नज़र आ रही थी। और अगर आप देखोगे बहुत ही ज़्यादा छोटी-छोटी कैंडल्स थी जो कि आपको इसके 20 डेज मूविंग एवरेज से नीचे बनती हुई नज़र आ रही थी। लेकिन अब अगर आप यहाँ पे लास्ट में देखो तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है कि शेयर ने अपने 20 डेज मूविंग एवरेज को क्रॉस कर दिया है। और डेफिनेटली अगर आप यहाँ पे देखोगे एक बड़ी कैंडल स्टिक के साथ यहाँ पे क्रॉस किया है। यहाँ पे अगर आप देखो तो हैमर पैटर्न बनते हुए नजर आ रहा है, यानी कि एकदम से बहुत ज़्यादा गिरावट और उसके बाद एक बड़ा उछाल। तो यहाँ पे एक हैमर पैटर्न बनते हुए आ रहा है। अब जब भी ये पैटर्न बनता है तो अगर आप देखोगे किसी भी पर्टिकुलर स्टॉक में बड़ी तेजी के संकेत नज़र आते हैं, यानी कि जो इसमें पर्टिकुलरली पैटर्न बना हुआ है उससे नज़र आता है कि आने वाले टाइम में, यानी कि कल से आपको एक अच्छा खासा मूवमेंट इस पर्टिकुलर स्टॉक में देखने को मिल सकता है। अब इसके पीछे के कुछ रीजंस भी निकल के आ रहे हैं। अगर आप देखोगे तो Q3 का जो इसका रिजल्ट है वो बहुत जल्दी डिक्लेयर हो सकता है। अब जब भी Q3 के रिजल्ट आएंगे उसमें चांसेस हैं कि IRFC का जो रिजल्ट है वो आपको काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव नज़र आ सकता है Q2 के कंपैरिजन में, Q1 के कंपैरिजन में और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी। तो जो यहाँ पर रेवेन्यू इंक्रीज हो सकता है और डेफिनेटली जहाँ पे अगर आप देखोगे तो इसके नेट प्रॉफिट में एक अच्छा खासा उछाल आ सकता है। प्लस यहाँ पे सबसे बड़ी न्यूज़ जो निकल के आ रही है वो ये है कि हो सकता है कि IRFC में आपको डिविडेंड या फिर बोनस, इन दोनों चीज़ों में से कोई ना कोई एक चीज़ मिल सकती है। डिविडेंड तो ऑलरेडी ये प्रोवाइड कराता ही है, लेकिन इस बारी चांसेस क्रिएट हो रहे हैं कि ये शेयर आपको बोनस शेयर प्रोवाइड करा दे। लेकिन सबसे बड़ी दिक्कत जो नज़र आती है बोनस इशू करने में वो ये है कि अभी शेयर का जो प्राइस है वो इतना ज़्यादा नज़र नहीं आता है। और अगर आप देखोगे तो OFS का भी डर अभी पर्टिकुलरली शेयर होल्डर्स को लगा हुआ है। बट मेरे ख्याल से इस क्वार्टर रिजल्ट में कोई भी अनाउंसमेंट OFS से रिगार्डिंग तो नहीं होने वाला है, क्योंकि शेयर की हालत ऑलरेडी ख़राब है। OFS तब आएगा जब शेयर एक अच्छी खासी पोजीशन में पहुंच जाएगा, वहां से थोड़ी बहुत छोटी मोटी गिरावट भी हो जाए तो शेयर पे कोई डिफरेंट ना पड़े।
अब यहाँ पे अगर आप देखो तो बोनस की न्यूज़ मैंने आपको बताई और डिविडेंड की न्यूज़ मैंने आपको बताई कि हो सकता है क्यू थ्री रिजल्ट में एक बड़े अनाउंसमेंट हो जाए इसके डिविडेंड और बोनस से रिलेटेड। बोनस अगर इसमें अनाउंस हो भी जाता है तो वन रेशियो वन का जो एक्सपेक्टेड रेशियो है वो यहाँ पे लगाया जा रहा है, तो वन रेशियो वन के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पे देखने को मिल सकता है कि इस शेयर में आपको बोनस मिलते हुए नजर आ जाए। और डिविडेंड तो अच्छा खासा ये कंपनी आपको ऑलरेडी प्रोवाइड कराती ही है। अब यहाँ पे हम कुछ बात करें संजीव भसीन जी की तरफ से एक बड़े टारगेट्स निकल के आ रहे हैं जो कि मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे इन्होंने अभी शॉर्ट टर्म के जो टारगेट दिए हैं जिसको हम तीन से छः महीने के बीच में रखते हैं, लेकिन थ्री मंथ्स अगर हम यहाँ पे कंसिडर करते हैं तो उन्होंने बताया कि शेयर अच्छा खासा परफॉर्म कर सकता है और जिस अकॉर्डिंग इसके टेक्निकल इंडिकेटर्स भी एक जो मूवमेंट की वजह से आए हैं वो यहाँ पे करीबन करीबन इकतीस रुपये तक के लेवल तक खींच सकते हैं इस पर्टिकुलर स्टॉक को। तो जो शेयर आपको 23 से 24 के बीच में ट्रेड करते हुए नजर आ रहा है उसके टारगेट अगर आप देखोगे तो करीबन करीबन 31 के आसपास नज़र आते हैं। लेकिन जो सबसे बड़ी दिक्कत है वो है OFS। तो मेरे ख्याल से अभी हाल फिलहाल में OFS नहीं आएगा, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया है। अभी आपको यहाँ पर डिविडेंड और बोनस देखने को मिल सकता है, प्लस आपको Q3 के रिजल्ट्स बहुत ही जल्दी देखने को मिल सकते हैं। और एक्सपेक्टेशंस ये है कि IRFC के जो रिजल्ट्स हैं वो डेफिनेटली बहुत अच्छे खासे आने वाले हैं। तो इन सारी चीज़ों के बारे में मैंने आपको बता दिया है। वीडियो में जो भी चीज़ अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। अगर कुछ भी चीज़ ख़राब भी लगी हो तो आप उसको कमेंट बॉक्स में ज़रूर मेंशन कर दीजिएगा, सो that मैं इसको अगली वीडियो में इम्प्रूव कर सकूँ। अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, सो that आपको टाइमली अपडेट मिलती रहे। वीडियो अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करें। धन्यवाद।